श्रोताओं नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रवीण कुमार तिवारी nios की ओर से आप सभी श्रोताओं का हार्दिक स्वागत करता हूँ। विषय पत्र 501 से संबंधित एक विषय वर्तमान पेशेवर शिक्षक पर आज परिचर्चा के लिए मैं आपके बीच आया हूँ। वर्तमान पेशेवर शिक्षक पर बातचीत करने से पूर्व मैं आपका ध्यान आकृष्ट कराना चाहूँगा तीन अंग्रेजी के शब्दों की ओर। एक शब्द जॉब, जिसे रोजगार के रूप में हम आ, हिंदी में देखते हैं। दूसरा वोकेशन, जिसे व्यवसाय के रूप में देखते हैं, और तीसरा प्रोफेशन, जिसके लिए अंग्रेजी शब्द पेशा प्रयोग होता है। जॉब आ, क्या है ये समझने के लिए पैसे, वस्तु या किसी सेवा के बदले जब कोई व्यक्ति कोई भी उत्पादक कार्य करता है, वो उत्पादक कार्य पैसे, वस्तु या सेवा के बजाय वो अपनी इच्छा से भी कर सकता है, तो वह उत्पादक कार्य जॉब की श्रेणी में आता है। जैसे कूली का कार्य, मजदूर का कार्य, बढ़ई का कार्य, बुनकर का कार्य, चिकित्सक का कार्य, इंजीनियर का कार्य, कोई भी कार्य, कोई भी कार्य जो एग्जिस्ट कर रहा है वो जॉब की श्रेणी में आता है, चाहे उस कार्य के लिए सामान्य स्किल्स की जरूरत हो या विशेषीकृत कौशलों की जरूरत हो या किसी फिजिकल ताकत की जरूरत हो, वो यदि उत्पादक कार्य है तो वो जॉब की श्रेणी में आएगा। लेकिन वो विशेष प्रकार का जॉब जब किसी विशेष प्रकार के कौशल और प्रशिक्षण के आधार पर किया जाता है और जिसके लिए सामान्य बौद्धिक कौशलों की आवश्यकता होती है, वैसा जॉब वोकेशन की श्रेणी में आता है, व्यवसाय की श्रेणी में आता है। जैसे बढ़ई का कार्य है, बुनकर का कार्य है, मैकेनिक का कार्य है, बिजली मिस्त्री का कार्य है, इन सारे कार्यों के लिए एक खास प्रकार के प्रशिक्षण व कौशल की जरूरत होती है। कोई भी लेमैन इन कार्यों को नहीं कर सकता है बिना प्रशिक्षण और कौशल के। तो ऐसा जॉब जिसके लिए प्रशिक्षण और कौशल की आवश्यकता है, जिसमें सामान्य बौद्धिक स्तर के कौशल शामिल हैं, वो वोकेशन की श्रेणी में आते हैं। तीसरा जो महत्वपूर्ण शब्द है जिससे सं, जिसके संदर्भ में हम शिक्षक के विषय में आज बातचीत कर रहे हैं, वो शब्द है प्रोफेशन। प्रोफेशन एक ऐसा वोकेशन है जिसके लिए उच्च बौद्धिक कौशलों पर आधारित विशेषीकृत शैक्षिक प्रशिक्षण की आवश्यकता होती है। जिस प्रशिक्षण की जरूरत होती है इसके लिए वो उच्च स्तरीय बौद्धिक कौशल होते हैं और एक खास प्रकार के शैक्षिक प्रशिक्षण की जरूरत इस प्रोफेशन के लिए होता है। और ये शैक्षिक प्रशिक्षण शोधों, अनुभवों के आधार पर विकसित किन्हीं विशेष नियमों, सिद्धांतों व कौशलों पर आधारित होता है। जैसे आप उदाहरण के रूप में चिकित्सक का कार्य देखें, इंजीनियर का कार्य देखें, कंप्यूटर प्रोग्रामर का कार्य देखें, इन सबके लिए एक खास उच्च बौद्धिक कौशलों की जरूरत है और एक विशेषीकृत शैक्षिक प्रशिक्षण की जरूरत है। कोई बहुत ही सामान्य स्तर के प्रशिक्षण से चिकित्सक का कार्य नहीं कर सकता, इंजीनियर का कार्य नहीं कर सकता। तो ये विशेष अंतर एक वोकेशन और प्रोफेशन के बीच में है। इसको आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि कोई भी किया गया उत्पादक कार्य जॉब है, लेकिन वो वैसा उत्पादक कार्य जिसके लिए किसी सामान्य प्रशिक्षण की ज़रूरत है, सामान्य बौद्धिक कौशलों की ज़रूरत है, वो वोकेशन है। और वैसा जॉब या वोकेशन जिसके लिए उच्च स्तरीय बौद्धिक कौशलों की ज़रूरत है और विशेषीकृत शैक्षिक प्रशिक्षण की ज़रूरत है, वो प्रोफेशन है। अब एक प्रश्न उठता है कि क्या शिक्षण एक पेशा है? तो आप ध्यान करें कि जब एक शिक्षक विद्यालय में पढ़ाने के लिए जाता है तो उसके सामने कौन से प्रश्न उभरते हैं? सामान्यतया यह प्रश्न उभरता है कि वह क्यों पढ़ाए, क्या हेतु है पढ़ाने का, वह क्या पढ़ाए, कंटेंट क्या हो पढ़ाने का, वह किसे पढ़ाए, मतलब किस स्तर के लोगों के बीच किस प्रकार के कंटेंट को प्रस्तुत करे, वह कैसे पढ़ाए, अर्थात वह किन विधियों का प्रयोग पढ़ाने के समय करे, वह ये कैसे पता लगाए कि जो पढ़ाया गया है, जो उसने पढ़ाया है, उस ज्ञान को विद्यार्थियों ने सही ढंग से अर्जित किया है, अर्थात वह कैसे परीक्षण करे। तो ये सारे प्रश्न एक शिक्षक के जेहन में उभरते हैं जब वो शिक्षण करने के लिए जाता है। अब आप ध्यान दें कि ये सारे प्रश्न, प्रश्नों के उत्तर के लिए किसी व्यक्ति को उच्च स्तरीय बौद्धिक चिंतन करना पड़ता है। बिना उच्च स्तरीय बौद्धिक चिंतन के इन प्रश्नों का हल, इन प्रश्नों का उत्तर नहीं ढूंढा जा सकता। किसी सामान्य बौद्धिक तर्क के ये सवाल नहीं है। और दूसरी जो बात इसमें उभरती है वो है कि इन प्रश्नों के संदर्भ में जो पूर्व में शोध हुए हैं या पूर्व में जो विद्वत जनों ने इस संदर्भ में अनुभव अर्जित किया है, उसके आधार पर कुछ सिद्धांत, कुछ नियम, प्रक्रियाएँ व कौशल उन्होंने प्रस्तुत किए हैं। और ये सारे सिद्धांत, नियम, प्रक्रियाएँ व कौशल शिक्षण को सहज, सरल और सुगम बनाती है। और शोध व अनुभव आधारित इस ज्ञान, बोध व कौशल का विशेषीकृत शैक्षिक प्रशिक्षण प्राप्त करने के उपरांत कोई भी व्यक्ति बेहतर ढंग से शिक्षण का कार्य संपादित कर सकता है। अब इस रूप में आप इसको समग्रता में समझें, उच्च स्तरीय बौद्धिक चिंतन के माध्यम से किए गए शोधों व अर्जित अनुभवों के आधार पर विकसित सिद्धांतों, नियमों, प्रक्रियाओं, कौशलों आदि के विशेषीकृत शैक्षिक प्रशिक्षण द्वारा अच्छे शिक्षक का निर्माण किया जा सकता है। इस निष्कर्ष पर हम पहुँचते हैं। और इस प्रकार हम देखें तो जो मुख्य शर्तें हैं एक वोकेशन या एक जॉब को पेशा बनने के लिए, प्रोफेशन बनने के लिए, वो शर्तें हैं उच्च स्तरीय बौद्धिक चिंतन, शोध व अर्जित अनुभवों के आधार पर विकसित सिद्धांत, नियम, प्रक्रियाएँ और कौशल, और इन सभी के आधार पर दिया जाने वाला विशेषीकृत शैक्षिक प्रशिक्षण। और हम शिक्षण के पेशे को देखें तो इसमें इन सारी चीजों की बहुत ही ज्यादा जरूरत है और इस रूप में समग्रता में हम कह सकते हैं कि शिक्षण एक पेशा है। अब दूसरा जो बिंदु है कि क्या शिक्षक को शिक्षण के लिए पेशेवर होना जरूरी है, तो इस संदर्भ में दो प्रकार के मत सामने आते हैं। एक मत ये कहता है कि नहीं, शिक्षक तो जन्मजात होता है, उसे किसी पेशेवर प्रशिक्षण की ज़रूरत नहीं है। यदि कोई व्यक्ति विषय ज्ञान रखता है तो वो विषय का शिक्षण कर सकता है और सिर्फ़ विषय ज्ञान ही शिक्षण के लिए ज़रूरी है और प्रशिक्षण की कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। और जब भी हम इस मान्यता पर बात करते हैं तो हम शिक्षक के दायित्व को सिर्फ़ कक्षा कक्ष तक सीमित कर देते हैं। जो इसमें दूसरा मत है, वो है कि नहीं, शिक्षण एक पेशा है और शिक्षक इसका अभिकर्ता है। अन्य पेशेवरों की तरह शिक्षकों में भी पेशेवर दक्षता होती है। इनकी अपनी पेशेवर पहचान होती है और स्वदेश्यपूर्ण तरीके से इन पेशेवर गुणों का विकास भी किया जा सकता है। हम भारत जैसे एक लोकतांत्रिक राष्ट्र के संदर्भ में देखें तो प्रथम मान्यता की ओर हम ध्यान दें कि शिक्षक सिर्फ़ जन्मजात होता है तो इतने बड़े आवाम को, इतने बड़ी जनसंख्या को शिक्षित करने के लिए हम वैसे शिक्षकों पर निर्भर नहीं हो सकते। क्योंकि हम कैसे पता लगाएँगे कि कौन सा व्यक्ति जन्मजात शिक्षक है? तब हमें एक ऐसे मत को मानने के लिए मजबूर होना पड़ता है कि नहीं, शिक्षक को तैयार किया जा सकता है। शिक्षण कार्य किसी विशेष नियम सिद्धांतों पर आधारित है और यदि किसी व्यक्ति को उन नियमों सिद्धांतों का उच्च स्तरीय शैक्षिक प्रशिक्षण प्रदान किया जाए, वो बेहतर ढंग से विषय को पढ़ा सकता है। तो एक लोकतांत्रिक राष्ट्र में हमें शिक्षण एक पेशा है, इस पर अपना मत बनाना पड़ेगा। अब शिक्षण पेशा की जो खास विशेषताएँ हैं, उस उस ओर मैं आपका ध्यान आकृष्ट कराना चाहूँगा। एक विशेष विषय के ज्ञान से युक्त व्यक्ति की ज़रूरत शिक्षण के लिए है। दूसरी जो बात है कि वो व्यक्ति शिक्षण पद्धति के सारी प्रक्रियाओं में दक्ष व कुशल भी हो। तीसरा जो बिंदु है कि वो संवेदनशील हो, वो बच्चों के प्रति, वो अन्य व्यक्तियों के प्रति, समुदाय के प्रति संवेदनशील हो। वो जिन नैतिक मानदंडों पे शिक्षण का पेशा निर्भर करता है, उन नैतिक मानदंडों के प्रति समर्पित हो और अपने पेशे के साथ एक सकारात्मक लगाव रखे ताकि वो अपना निरंतर विकास कर सके। इस बात को और आगे बढ़ाते हुए मैं आपका ध्यान आकृष्ट कराना चाहूँगा राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के संदर्भ में। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा में शिक्षकों की पेशेवर भूमिका पर विस्तार से प्रकाश डाला गया है और उनको बहुत ही संक्षेप में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा यह बता रही है कि एक शिक्षक के लिए ज़रूरी है कि वो बच्चों के सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनैतिक संदर्भों को समझे। किन राजनैतिक परिस्थिति, किन सामाजिक परिस्थिति या सांस्कृतिक परिस्थिति से कोई बच्चा निकलकर विद्यालय पहुँचता है, इस बात को समझना एक शिक्षक के लिए बहुत ही ज़रूरी है। दूसरा जो बिंदु है कि वो सीखने की अनुकूल परिस्थितियाँ पैदा करे। शिक्षण सिर्फ़ कोई घुट्टी पिलाने का कार्य नहीं है कि विषय की घुट्टी हमने बच्चे को पिला दी। वर्तमान में जो एक लोकतांत्रिक राष्ट्र जिस प्रकार के शिक्षण में आस्था रखता है, वो यह बताता है कि विद्यार्थी ज्ञान की रचना अपने मस्तिष्क में स्वयं करता है और एक शिक्षक का दायित्व है कि उन परिस्थितियों का निर्माण विद्यार्थी के इर्द गिर्द करे ताकि उसके ज्ञान की रचना बेहतर ढंग से हो सके। और एक शिक्षक के लिए ज़रूरी है कि वो विद्यार्थियों के सीखने के तरीके, उसकी गति, उसके प्रकार को भी समझे। हर एक विद्यार्थी अपने अपने ढंग से सीखते हैं, अपनी अपनी स्पीड से, अपनी अपनी गति से सीखते हैं, वो भिन्न भिन्न तरीकों से सीखते हैं। तो हम जब सिखाने जा रहे हों विद्यालय में तो हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि वो हम विभिन्न विद्यार्थियों को विभिन्न ढंग से समझें, उनके इंडिविजुअल डिफरेंस को समझें। और सब पे एक ही नियम, एक ही तरीका, एक ही गति लागू न करें। साथ ही राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा यह भी कह रही है कि शिक्षक को ज्ञान को विमर्शशील सीखने की सतत उभरती प्रक्रिया के रूप में लेना चाहिए। एक ऐसे परिवेश का निर्माण न करे जिसमें ज्ञान उड़ेल के दे दिया गया बच्चों में, बल्कि वो ऐसे परिवेश का निर्माण करे कि विद्यार्थी निरंतर विमर्शशील बना रहे और अपनी ज्ञान की रचना निरंतर करता रहे, उसके पक्षों में सुधार, नए बिंदुओं का जुड़ाव वो कर सके। वो किसी बात को सिर्फ़ इसलिए न मान ले कि शिक्षक ने कहा या किसी किताब में लिखा गया है, बल्कि उस पर व्यापक चिंतन करे, व्यापक परिचर्चा करे और उसको हृदयंगम करे, उसको अपने हृदय में उतारे, तब उस बात को माने कि हाँ ये ज्ञान ठीक ज्ञान है। फिर जिस जिन दायित्वों की ओर राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा इशारा कर रही है, वो है कि शिक्षकों को सिर्फ़ पाठ्य पुस्तकों के ज्ञान को ही प्रदान करना नहीं है, उसे विद्यार्थी को उसके जो सामाजिक संदर्भ हैं, उसका जो व्यक्तिगत संदर्भ है, उसके साथ जोड़ते हुए ज्ञान को प्रस्तुत करना है, ताकि वो अपने ज्ञान की रचना कर सके। जिस सामाजिक परिवेश में एक बच्चा जीता है, एक विद्यार्थी जीता है और जिन मानसिक द्वंद्वों के बीच वो जी रहा है, उनके संदर्भ में ज्ञान को प्रस्तुत करने का दायित्व एक शिक्षक का है। और साथ ही शिक्षकों को उन प्रशासनिक संदर्भों और सामाजिक संदर्भों के प्रति भी संवेदनशील होना चाहिए। जैसे आप देखें कि विभिन्न प्रशासनिक परंपराएँ आज भी विश्व में हैं। जैसे कहीं राजतंत्र है, कहीं लोकतंत्र है, कहीं साम्यवादी शासन है। तो जब एक शिक्षक एक विद्यार्थी के साथ बातचीत करता है तो उसे यह समझना चाहिए कि विद्यार्थी किस प्रकार के प्रशासनिक ढांचे में जी रहा एक प्राणी है या किस प्रकार की सामाजिक ताने बाने से वो आ रहा है। या जब तक एक शिक्षक इन पक्षों के प्रति संवेदनशील नहीं होगा, वो एक बेहतर शिक्षण का कार्य नहीं संपादित कर सकता है। एक शिक्षक को निरंतर ग्रहणशील होना चाहिए, लगातार सीखते रहना चाहिए और समाज और विश्व के प्रति उसकी क्या जिम्मेदारियाँ हैं उसे समझना चाहिए। निरंतर अपने ज्ञान में परिवर्तन, परिवर्धन एक शिक्षक के लिए जरूरी है। और जो दूसरा एक बहुत ही महत्वपूर्ण दायित्व है शिक्षक के ऊपर कि वो विद्यार्थियों को सिर्फ विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन स्थापित करने वाला ही व्यक्ति न बनाए, ऐसा ही विकास वो न करे, बल्कि यदि परिस्थितियाँ लोकतंत्र की व्यक्तिगत गरिमा के खिलाफ हो तो वो एक ऐसी बेहतर परिस्थिति के भी निर्माण का साधन बने और विद्यार्थियों को प्रेरित करे जो एक बेहतर परिस्थिति हो, एक लोकतांत्रिक परिस्थिति हो। यानी सिर्फ परिस्थितियों के प्रति अनुकूलन ही नहीं बल्कि बेहतर परिस्थितियों का निर्माण भी शिक्षक के लिए जरूरी है। और भाषाई ज्ञान और दक्षता तो बहुत ही आवश्यक पक्ष है। एक शिक्षक को एक विद्यार्थी के सेल्फ कंसेप्ट, आत्म संप्रत्यय को भी समझना जरूरी है। एक विद्यार्थी की क्या अपेक्षाएँ हैं, उसकी क्या क्षमताएँ हैं, क्या अभिरुचियाँ हैं, सीखने के दौरान एक शिक्षक को इन सारे पक्षों पर ध्यान देना पड़ता है। और एक शिक्षक को निरंतर अपने पेशे के प्रति उन्मुख होना चाहिए। जो उन्मुखीकरण का कार्यक्रम होता है, उस पेशे के संदर्भ में जो नवीन शोध, नवीन अनुभव अर्जित किए गए हैं, उसके आधार पर उसको और बेहतर बनाने की जो प्रक्रिया होती है, उसके प्रति एक शिक्षक को सजग होना चाहिए। शिक्षक को अपने अंदर मानवीय गुणों का भी विकास करना चाहिए। एक रिश्ता उसका विद्यार्थी के प्रति, समाज के प्रति, विश्व जनमानस के प्रति क्या रिश्ता है और कैसे वो एक बेहतर विश्व का निर्माण कर सकता है, इस पक्ष पर भी एक शिक्षक को सोचना चाहिए। और राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा ने जिन बिंदुओं की ओर इशारा किया, अध्यापक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2009 में आई और इस अध्यापक शिक्षा के लिए राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा ने भी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की मान्यताओं को स्वीकार किया। अब मैं समग्रता में पेशेवर शिक्षक की विशेषताओं को आपके सामने बिंदुवार रखने की कोशिश करूँगा। एक पेशेवर शिक्षक के लिए सकारात्मकता और वैचारिक खुलापन बहुत ही जरूरी पक्ष है, जो खुद को भी सकारात्मक विचारों से ओतप्रोत बनाए और अपने विद्यार्थियों को और दूसरों को भी सकारात्मकता की ओर प्रेरित करे। वो बिना किसी भेदभाव और पूर्वाग्रह के दूसरों के विचारों के प्रति भी खुलापन रखे। वो अभिव्यक्तिशील हो, अर्थात जो लिखित, मौखिक, हाव भाव या अन्य कलाओं के माध्यम से अपने विषय को प्रस्तुत करने का तरीका उसे मालूम हो। एक और महत्वपूर्ण विषय है कि एक शिक्षक को एक अच्छा श्रोता होना चाहिए, जो धैर्यपूर्वक अपने विद्यार्थियों को सुने, उनके परिप्रेक्ष्य से अवगत हो। बिना अच्छा श्रोता हुए एक व्यक्ति अच्छा वक्ता नहीं हो सकता। साथ ही शिक्षक के लिए जरूरी है कि वो जिन भी विषयों का शिक्षण कर रहा है वो बहुत ही विश्वसनीय हो और प्रामाणिकता पर आधारित हो और अपने कार्य में एक शिक्षक को ईमानदार होना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है कि शिक्षक को प्रीतिकर व्यवहार करना चाहिए। एक शिक्षक का व्यक्तित्व सहज व सरल हो, वो अंतर्वैयक्तिक संबंध अपने विद्यार्थियों के साथ जो रिश्ता स्थापित करना होता है, वो तभी हो पाता है जब किसी का व्यक्तित्व सहज व सरल हो और इसी सहज व सरल व्यक्तित्व के कारण वो विद्यार्थियों में लगाव और विश्वास का भाव पैदा कर सकता है। साथ ही शिक्षक को व्यवस्थित व संगठित होना चाहिए, उसके कार्य निष्पादन में बिखराव न हो, वो योजनाबद्ध तरीके से अपने दायित्व का निर्वहन करे और महत्वपूर्ण बात है कि एक शिक्षक को आत्मविश्वासी होना चाहिए। एक और महत्वपूर्ण पक्ष है सांवेगिक दृष्टि से संतुलन का। डेनियल गोलमान एक महत्वपूर्ण नाम है जिन्होंने सांवेगिक बुद्धि पर एक किताब लिखी। गोलमान की इस किताब में यह बताया गया कि किसी व्यक्ति की सफलता के पीछे 80 प्रतिशत भूमिका सांवेगिक बुद्धि की होती है। यानी कोई व्यक्ति कितना भावनात्मक स्थिर है, कितना दूसरे की बातों को, दूसरे की संवेदनाओं की समझ रखता है, यह बात उसकी सफलता के पीछे 80 प्रतिशत भूमिका निभाती है। तो एक शिक्षक के लिए बहुत ही आवश्यक पक्ष है कि वो सांवेगिक दृष्टि से संतुलित हो, भावनात्मक रूप से स्थिर हो और ये स्थिरता उसे अंतर्वैयक्तिक संबंध विद्यार्थियों के साथ उसके रिश्ते को बहुत ही मजबूत बनाएगी और यदि ऐसा नहीं होगा तो शिक्षक के लिए बहुत ही मुश्किल होगा अपने विद्यार्थियों की बातों को समझना। जो आगे की बात इसमें सामने आ रही है वो है कि एक शिक्षक को अभिप्रेरित होना चाहिए अपने कार्य निष्पादन के प्रति। जब तक वो अभिप्रेरित नहीं होगा तब तक वो नई चीजों को सीखेगा नहीं, अपने विद्यार्थियों की बातों को समझ नहीं पाएगा और एक शिक्षक को निरंतर ऊर्जावान बने रहना चाहिए। साथ ही साथ एक शिक्षक को रचनात्मक होना चाहिए, सिर्फ शिक्षण के प्रति ही नहीं बल्कि अन्य पाठ्य सहगामी क्रियाओं के प्रति भी और अन्य पाठ्य सहगामी जो कार्य हैं जैसे आपका संगीत है, नाटक है, चित्रकला है, इन सबसे शिक्षण का रिश्ता कैसे स्थापित हो इसके विषय में भी एक शिक्षक को बातचीत करनी चाहिए। एक शिक्षक को संवेदनशील व तदनुभूति से पूर्ण होना चाहिए। तदनुभूति एक बहुत ही महत्वपूर्ण शब्द है, अंग्रेजी में इसे एम्पैथी कहते हैं। यह बताता है कि यह वो स्थिति है जब कोई व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के दुख को उसी अनुपात में महसूस करता है जिस अनुपात में सामने वाला व्यक्ति कर रहा हो, तो हम कहेंगे कि वो उसके अंदर तदनुभूति है। तो शिक्षक यदि तदनुभूति विकसित कर पाए तो अपनी विद्यार्थियों के साथ जो उसका रिश्ता है वो और अधिक मजबूत होगा। एक जो दूरी शिक्षक और विद्यार्थी के बीच है वो समाप्त हो जाएगी और विद्यार्थी सुरक्षा और स्नेह की अनुभूति अपने शिक्षक के साथ कर सकेगा। दूसरी जो बात है कि विद्यार्थियों के कल्याण के लिए शिक्षक को निरंतर प्रतिबद्ध होना चाहिए, साथ ही उसे विषय का बहुत ही बेहतरीन ज्ञान होना चाहिए और निरंतर अपने आप को अद्यतन करते रहना चाहिए। शिक्षक के अंदर नेतृत्व क्षमता हो और एक अच्छा नेता वो है जो दूसरों को भी आगे आने का मौका देता है। तो एक शिक्षक को नेतृत्व क्षमता उसके अंदर हो ये तो ज़रूरी है ही, साथ ही साथ वो विद्यार्थियों के अंदर भी नेतृत्व क्षमता का विकास करे और उन्हें भी आगे आने का मौका दे। एक शिक्षक जिज्ञासु हो और निरंतर अधिगम में लगा हुआ हो, साथ ही समूह में कार्य करने में कुशल हो। आज जो हम कोलैबोरेटिव लर्निंग और कोऑपरेटिव लर्निंग की बात करते हैं, वो मूल रूप से इन्हीं सिद्धांतों पर निर्भर करता है। वो विद्यार्थियों के बीच संवाद करे और उनके साथ साथ उनके ज्ञान की रचना में सहयोग प्रदान करे। और साथ ही महत्वपूर्ण बिंदु है कि वो उसे सूचना प्रौद्योगिकी में दक्ष होना चाहिए, क्योंकि बिना सूचना प्रौद्योगिकी में दक्ष हुए आज ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो अपनी बात को पहुंचाने में सक्षम नहीं हो पाएगा। और इस रूप में हम आ, समग्रता में कहें तो इन पेशेवर विशेषताओं से युक्त शिक्षक कक्षा, विद्यालय और समुदाय में मननशील कर्ता के रूप में अपने दायित्व का निर्वहन करते हुए सामाजिक रूपांतरण का माध्यम बन सकता है। श्रोताओं, आपने मुझे ध्यानपूर्वक सुना, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। nios को धन्यवाद।